हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ज्योति। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी sleeve design. अगर आपको मेरा ये sleeve design अच्छा लगे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्लीव की कटिंग करने के लिए मैंने fabric को फोल्ड कर कर रख लिया है। स्लीव की चौड़ाई रखेंगे हम नौ इंच और स्लीव की लेंथ रखेंगे हम छः इंच। अब देखिए स्लीव यहाँ पर हम ढाई इंच का निशान लगाएंगे और इस वाली साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे। कभी भी आप स्लीव कटिंग करें दो इंच का निशान हमेशा लगाएं और गोलाई आपको दो इंच छोड़कर ही करनी है, उससे आपकी स्लीव की लेंथ छोटी नहीं होगी। अब देखिए नीचे से मैं इस तरीके से निशान लगा दूंगी बॉटम वाली साइड से। जितना आप बॉटम पहनते हैं उसके अकॉर्डिंग आप निशान लगाइएगा और मार्जिन जितना आप लेते हैं उतना लीजिएगा। तो मैंने इस तरीके से लेकर और निशान लगा लिया है एंड यहाँ पर मैं आप कटिंग कर लूँगी। अब यहाँ से हम एक इंच पर निशान लगाएंगे, ये फोल्ड वाली साइड है एंड ऊपर वाली साइड से भी हम एक इंच पर ही निशान इस तरीके से लगा लेंगे और स्केल से इसको इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब हम कटिंग कर लेंगे इसकी और अब देखिए कुछ इस तरीके से आएगी हमारी स्लिप के दो पीस हो गए हैं। स्लीव वाली पट्टी है और स्लीव वाली पट्टी से मैंने ये बड़ी पट्टी कटिंग की हुई है एक एक इंच की। देखिए ये मैंने तीन इंच की पट्टी कटिंग की है और ये मैंने दो इंच की पट्टी कटिंग की हुई है। और अब हम डिज़ाइन बनाएंगे तो इस तरीके से इसको इस तरीके से फ़ोल्ड करेंगे और इसको हम एक बार और इस तरीके से फ़ोल्ड करेंगे और stitching करेंगे। अब हम देखिए इसी तरीके से मैं आ, सारे डिज़ाइन कंप्लीट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम इसको कट कर देते हैं, अलग अलग पीस कर देते हैं। अब येलो वाली डिज़ाइन भी हम इसी तरीके से बनाएंगे और इस तरीके से हम stitching कर लेंगे। और ये देखिए मैंने सारे डिज़ाइन बना लिए हैं। ये देखिए अब हमें रेड वाले के डिज़ाइन के ऊपर इस तरीके से येलो वाले डिज़ाइन हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर हम स्टिच कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारे डिज़ाइन कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारे डिज़ाइन कंप्लीट कर लिए हैं। अब देखिए मैंने ये पट्टी कटिंग की थी, इस पट्टी पर हम हाफ इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से, ये हमारा मार्जिन में जाएगा। और ये करीबन तीन इंच की मैंने ये पट्टियाँ कटिंग की है और पट्टी इस तरीके से इसको फोल्ड करना है हाफ इंच अंदर की साइड और इस तरीके से हम स्टिच कर लेंगे।
डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो गया है और अब हम इसमें स्लीव ज्वाइन करेंगे। हाफ इंच अंदर की साइड हमें इस तरीके से फोल्ड कर कर स्टिच करनी है। मैंने इस डिज़ाइन को तीन कलर में बनाया है, आप इस डिज़ाइन को दो कलर में भी बना सकते हैं। एंड देखिए स्टिच मैंने कर ली है एंड एक साइड से भी हम इस तरीके से स्लीव ज्वाइंट कर लेंगे और ये मैंने साइड ज्वाइंट कर ली है और एक्स्ट्रा fabric में मैंने कटिंग कर दी। ये मैंने एक इंच की पट्टी कटिंग की है और इस पट्टी को हम इस तरीके से रखेंगे स्लिप के ऊपर। स्लिप हमें उल्टी रखनी है, उल्टी वाली साइड से। एंड यहाँ पर हम इस तरीके से stitching कर लेंगे। इसी तरीके से हम stitching कंप्लीट करेंगे। ये देखिए एक साइड से मैंने stitching कर ली है। अब इस पट्टी को हम इस तरीके से चौड़ी कर कर इस तरीके से stitching करेंगे। अब इस तरीके से हम fabric को फोल्ड कर कर इस तरीके से हम दोबारा हम इस पट्टी को stitching करेंगे सीधी वाली साइड से और इस तरीके से हम stitching कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए स्लिप हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है, कुछ इस तरीके से आएगा।